तो दोस्तो आज हम बात करेंगे रियल में के तरफ से आने वाल एन्यू अपकमेंगा स्मार्फोन रियल में Q2 स्मार्फोन के बारे में इस डिवाइस को लेकर कापी सारे एस्पेक्स डिविल हो चुके हैं वह इस डिवाइस को कुछ दिनों पहले ही एस्पोर्ट किया गा था यानि के डिवाइस लॉंचिंग के काफी करीब है और वहीं यह डिवाइस आपको 5G के साथ में देखने को मिलेगा तो आगे इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इस डिवाइस के कंप्लीट एस्पेक्स और प्राइजिंग के बारे में तो जानने के लिए आप वीडियो का कटाउट भी दिया जाएगा और यह डिस्प्ले आपको 90 हर्स या फिर आपको 120 हर्स का रिफ्रेश्ट भी देखने को मिल सकता है जिससे आपका गेमी परफॉमेंस और भी स्मूथ हो जाएगा और इसका स्कीन टू बड़ियो आपको काफी कम दिया जाएगा और डिस्प् बैक पैनल पर रियल्मी का टैग लैंड डेर टूलिप देखने को मिलेगा तो यह डिवाइस रियल्मी के दूसरे स्मार्टफॉन से काफी डिफिरेंट देखने को मिलता है तो यानि कि इस बार रियल्मी अपने बिल्ड क्वालेटी पे काफी अच्छे से वर्क किया है और नहीं आपको साइड मांटेट फिंगर पेंट संदर का सपोर्ट भी दिया जाएगा कैमरा के बारें बात कर लिए तो यह डिवाइस आपको ट्रिपल एयर कैमरा सेटप के साथ में आता है जहां पर आपको प्राइम लेंस फोर्टी एट मेंगा पसिल का दिया जाएगा अब कैमरा आपको रियर और फ्रेंट दोनों तरफ ठीकी देखने को मिलता है पावर के बारें बात कर लिए तो यह डिवाइस आपको लॉंग लास्टिंग बैट्टी के साथ में आएगा जहां पर आपको फाइवजन एमस का पाउरफुल बैटी दिया जाएगा साथ ही आपको पाउर्टी बाइट का फाचार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है जो कि कापी इंट्रेस्टिंग बात है और यहां पर आपको चार्जिंग के लिए टाप सी के निटीवीट का सपोर्ट और और अडियो एंड मूजिक के लिए आपको थी पाइंट फाइम को और जीगार्ट चार कोटेक्स एफाइफ फाइफ फाइफ जीगार्ट पर क्लोग किया गया है साथ कि आपके गेंग पर्फोंच को और भी बुस्ट करने के लिए माली जी फिप्टी सविन का जीपू देखनी को मिलेगा और यह चिपसट आपको फाइजी के अंदर पर्फोंच काफी बेट और इसका टॉप मोडल आपको 8GB प्लस 256GB के साथ मेंगा तो कैसे बात करें इसके प्राइजिंग के बारे में तो यह डिवाइस आपको 20,000 के आसपास देखनी को मिलेगा और इस डिवाइस को 13 अक्टूबर को चैना में लॉंच किया जा रहा है और इंडिया में आपको साह से इंडिया में भी देखने को मिल सकता है वैसे इस डिवाइस को लेकर आपका क्या ओपिनियन है आप हमें जरू से कमेंट में सेर कीजेगा तो यह फिलाल के इस वीडियो में इतना ही थैंक्स पर वाचिंग लव यू वाल टेक्यार बाइं हैवन एस डे